प्यारे बच्चो आज हम आपकी क्लास का हिंदी का कारे पत्रक दो करने जा रहे हैं बच्चो पहला प्रश्ण है नीचे दिये गई शब्दों को उनके अर्थ के अंसार खालिस्तान में भरिये बच्चो दो यहां option दे रखे है जो सही होगा वो हमें टिक करके और फिलप करना है यहां खालिस्तान में भरना है सूरज का चारो और बिखरा है तो बच्चो सूरज का परकाश होता है तो चारो और बिखरा होगा दूसरा है गीता, खेल में बहुत, तो यहाएगा बच्चो पूर्तीली है, तीसरा है मुझे तुम्हारी जरासी मदद चाहिए, अब थोड़ा सी मदद तो आएगा नहीं, क्या आएगा फिर जरासी मदद, चोता है राजा दुशंत का पूरे देश में राज था, राज्ये त तो उसका रहता है, लेकिन राज तो वो पूरे देश पर करा तो यहाँ पर राज आएगा, दूसरा है बच्चो हिंदी में कुछ ऐसे शब्द है, जिनके एक सेहदी करता है, जैसे कल, कल दो होता है, जैसे आने वाला कल और पिता हुआ, पर भी दो परकार की होते हैं, जैस चिडिया का पंक, या उपर, पर, पर के उपर, किसी चीज के उपर हो, जैसे मेल पर किताब है, और बच्चो उत्तर भी दो परकार का होता है, एक तो उत्तर दिशा होती है, दूसरा पर्शन का उत्तर, जो आप आंसर देते हो, या जवाब देते हो, तो बच्चो ऐसे ही हम में इनके अर्थ बताने हैं, एक नाम होगा, उनके दो अर्थ होंगे, तो नीचे दिये गए शब्दों के अर्थ लिखना है मगर, मगर एक तो बच्चो जानवर होता है, आपको पता है मगर मच, एक होता है मगर लेकिन, मैं काम तो करना चाहता हूँ, मगर मेरे पास पहन नह होता है तार जिस पर ममी कपड़े सुकाती है तार होती है ठीक है जिसे आप वायर बोलते हो लंबी सी होती है जब बिजली की जो बच्चों वायर होती है उसके अंदर जो दातू होती है पीतल होता है वो सब क्या होता है तार होती है प्लास्टिक की तार होते है जैसे नाइलन की जिस पर कपड़े सुका जाते है लोहे की भी तार होते है जिस पर बच्चे कपड़े सुकाते है मम्मी ठीक है अब एक तार होता है संचार का साधन यानि जिसके माध्यम से संदेश पहुचाया जाता है ठीक है अब तीसरा है सोना एक तो सोना होता है गहना जैसे हार, अंग बच्चे सोना है नीद आ रही है यह वो वाला सोना है एक सोना के बच्चो देखो दो अर्थ निकल रहे एक तो गहना हा रहे है दूसरा नीदेना हार भी बच्चो दो परकार की होते हैं एक जो आप गले में पहनते हैं वो होता है गले में पहनने वाला दूसरा हार होता है किस किसी से पराजी तो जाना किसी से आर जाना मानलो आप मैच खेल रही हो एक team जीत गई है तो दूसी team क्या हूँ आर गई यह वह वहला हर है और फल बच्चों थे खाने वहला फल होता है जैसे आम सेब गेला और एक फल होता है परिणाम ठीक है ये भी कहते हैं सुना अगा मैंन इतनी मेहनत की, क्या फल मिला मुझे, मतलब मुझे कोई परिनाम नहीं मिला, तो ये फल दो परकार की होती है, फल के दो अर्थ निकलते हैं, अब बच्चों तीसरा है, निमा लिकित वेक्ति हमारी किस परकार साइथा करते हैं, डोक्टर क्या करता है, मरीज्यों का इलाज करत है अध्यापक विद्यार्तियों को पढ़ाने का काम करते हैं और किसान खेत में काम करते हैं अनाज उत्पादन करते हैं पुलिस जनता की रखवाली करती है इनका काम में जनता की रखवाली करना वकील का काम न्याय दिल्वाना और नर्स करती है बच्चों मरीजों की देखवाल तो इस तरह से आपकी आज की सेकेंड वक्षीट वक्षों कम्प्लीट होती है वीडियो को लाइक है शेर करना ना भूलेगा चैनल को भी सब्सक्राइब कीजेगा ताकि आपकी जो मैथ और इंग्लिश की वक्षीट पर बच्चों वीडियो बन रहे है वो भी one by one आप तक पहुंसते जाएं इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा फिर भी कोई प्रोब्लम आती है तो हमारा टेलिग्रम चैनल जोइन कर सकते हैं अपनी प्रोब्लम्स को येड़क सब्सक्राइब तक जो रूखे घंग्यू